C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थे, कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक अकबर इलह आबादी सफ़ह 129 तार रुफे शायर अकबर इलह आबादी पैदाईश 1846 वफात 1921 सेद अकबर हुसेन रिजवी नाम अकबर तखलुस था जिलह अलह बाद में पैदा हुए बच्पन जिलह शाह अबाद में गुजरा 1855 में अपने खानदान के साथ अलह बाद गए और यहीं मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली यहां पहले एक मकतब और फिर जमना मिशन स्कूल में दाखिल हुए लेकिन 1857 के इनकिलाब के बाइस तालीम जारी नरक सके मुलाजमत की अब्तिदा अर्जी नवीसी से की कुछ मुद्द के बाद अलह बाद जिले में नाइब तहसिलदार हो गए हाई कोट की वकालत का इम्तिहान पास करके वकालत का पेशा इख्तियार किया मुनसिफ के अहदे पर भी मामूर हुए 1898 में उन्हें हुकूमत से खान बहादुर का खिताब मिला अकबर की जिन्दगी का आखरी जमाना जहनी औ जिस्मानी तकालीफ और परेशानियों में गुजरा 75 बरस की अमर में अलाहबाद ही में उनका इंतकाल हो गया अकबर को शायरी का शौक बच्चपन ही से था उन्होंने आम रिवाज के मताबिक शायरी की अब्तिदा घजल गोई से की कलाम पर इसला गुलाम हुसेन वहीद से ली जो आतिश के शागिर्द थे अकबर के कलाम में घजलों की तादाद काफी है और उन में इतनी जान है कि उन्हें आसानी से नजर अंदाज नहीं किया जा सकता लेकिन उनकी इन्फिरादियत उनकी तन्जिया और मजाहिया शायरी में नजर आती है यही शायरी उनकी दाइमी शुहरत का बाइस बनी और इसमे कोई दूसरा शायर उनका हमसर ना हो सका अकबर की जरीफाना शायरी महज हसने हसाने का जरिया नहीं उन्होंने इसके जरीए अंग्रेजी तालीम के मनफी असरात और मगरिबी तहजीब की अंधी तकलीद पर भरपूर वार किये और छोटी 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 नजमों से वो काम लिये जो बड़ी बड़ी तक्रीरों से नहीं लिया जा सकता था अकबर इलहबादी अगर्चे तन्जिया और मिजाहिया शायर की हैसियत से मशूर है लेकिन उनकी शायरी का एक बड़ा हिस्सा संजीदा शायरी पर मुश्तमिल है उन्होंने बहुत सी नजमों के तरजमे भी किये है अब पेश है अकबर इलहबादी की नजम जलवए दरबार देहली संगीने और भाले देखे बैंड बजाने वाले देखे खेमों का एक जंगल देखा उस जंगल में मंगल देखा ब्रहमा और वरंगल देखा इजदख्वाहों का दंगल देखा सडकें थी हर कंप से जारी पानी था हर पंप से जारी नूर की मौजें लंप से जारी तेजी थी हर जंप से जारी डाली में नारंगी देखी महफिल में सारंगी देखी बेरंगी बारंगी देखी दहर की रंगा रंगी देखी अच्छे अच्छों को भटका देखा भीड में खाते जटका देखा मूँ को अगर्चे लटका देखा दिल दरबार से अटका देखा हाथी देखे भारी भरकम उनका चलना कम-कम थम-थम जर्री जूले नूर का आलम मेलों तक वो चम-चम-चम-चम पुर्था पहलुए मस्जद जामे रोशनिया थी हरसू लामे कोई नहीं था किसी कसा मे सब के सब थे दीद के तामे सुर्खी सड़क पे कुटती देखी सांस भी भीड में घुटती देखी आतिश बाजी छुटती देखी लुट्फ की दौलत लुटती देखी चौकी एक चौलखी देखी हो भी चक्खी पक्खी देखी हरसू नेमत रखी देखी शहद और दूद की मक्खी देखी एक का हिस्सा मन्नो सलवा एक का हिस्सा थोड़ा हलवा एक का हिस्सा भीड और बलवा मेरा हिस्सा दूर का जल्वा ओज ब्रिटिश राज का देखा पड़तो तखतो ताज का देखा रंगे जमाना आज का देखा रुख करजन महराज का देखा पहुँचे फांद के साथ समंदर तहत में उनके बीसियों बंदर हिकमत औ दानिश उनके अंदर अपनी जगह हर एक सिकंदर हुजे भखत मलाकी उनका चरखे हFत तबाकी उनका महफल उनकी साखी उनका आंखें मेरी बाकी उनका हम तो उनके खेर तलब है हम क्या ऐसे ही सब के सब है उनके राज के उमदा ढ़ब है सब सामान एश तरब है अक्बर इलहबादी मश्क लब्जो मानी जल्वा नमाश संगीने संगीन की जमा एक नोकदार हत्यार जो बंदूख की नाल पर लगाया जाता है ब्रहमा काइनात को पैदा करने वाला इज्जत ख्वाह इज्जत चाहने वाला दहर लामे चमकने वाला रोशन सामे सुनने वाला टामे लालच करने वाला लालची चोलक्खी चार लाक का मुराद खीम्ती मन्नो सल्वा वो खाना जो حضرت मुसा की उम्मत पर आस्मान से उत्रा था मुराद बहुत लजीज खाना ओज, बुलंदी, उँचाई, शान, उरूज पर्तो, अक्स, पर्चाई मुलाकी, मिलने वाला, मुलाकात करने वाला चर्ख, आस्मान, फलक, चक्र, पहिया हफ्त तबाकी, साथ तबक वाला, मुराद साथ आस्मान तरब, खुशी, मुसर्द, शादमानी गौर करने की बात नमबर एक दिसंबर 1998 में, लॉर्ड करजन लए वाइसरोई की हैसित से हिंदोस्तान आए उन्होंने 1903 में देहली में दर्बार किया इसी दर्बार पर अकबर इलहबादी ने ये नजम लिखी हिंदोस्तान में लॉर्ड को आम लोग लाट कहते थे ये बरतानिया का एजाजी खिताब है इसके मानी मालिक और आका के भी है गवर्नर या हाकिम सूबा के लिए भी ये लवज इस्तेमाल होता था इसी तरहां डियूक भी खिताब है नवाब, रईस या अमीर के लिए भी ये खिताब इस्तेमाल होता था जंगल में मंगल होना मुहावरा है जिसके लगवी मानी है वीराने में एशो इश्रत का सामान होना या गेराबाद जगा में रौनक और चहल पहल होना दर्बार देहली के मौके पर कश्मीरी गेट से बाहर किंग्सवे कैम तक खेमे लगाए गए थे उस वक्त ये जगा गेर आबाद और वीरान थी खेमे लगने के बाद जब दर्बार के लिए लोग यहां आए तो खूब रौनक और चहल पहल हो गई मिस्रे में इसी जानिब इशारा है अकबर इलहबादी अंग्रेजी अलफाज का इस्तेमाल मानी खेज अंदाज में करते हैं इस नजम में भी उन्होंने बहुत से अंग्रेजी अलफाज इस्तेमाल किये हैं सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक सर में शौख का सौदा देखा से क्या मुराद है नमबर दो खेमों का एक जंगल देखा इस मिस्रे में शायर ने किस मनजर की अकासी की है नमबर तीन मेरा हिस्सा दूर का जल्वा शायर ने क्यूं कहा है वजाहत कीजिए अमली काम इस बंद के रदीफ और काफिये की निशान दही कीजिए सडकें थी हर कंप से जारी पानी था हर पंप से जारी नूर की मौजें लंप से जारी तेजी थी हर जंप से जारी नवाए उर्दू भाग दो पेशकष C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत जिल्ली भारत